जय श्री राम सभी भाइयों को, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज का अपना वीडियो रहने वाला है Dabangg 2 movie के ऊपर। तो आज के अपने इस वीडियो में हम Dabangg 2 movie की कहानी के बारे में और उस पर छोटा सा रिव्यू करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अगर हमारे वीडियो में नए हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं Dabangg 2 movie की कहानी के बारे में। तो कहानी यूपी की लालगंज चौकी से चुलबुल पांडे यानी सलमान खान का अब ट्रांसफ़र कानपुर हो चुका है। पिछली फिल्म में सौतेले पिता और भाई से दूरियां बनाए रखने वाले चुलबुल अब पिता यानी प्रजापति पांडे यानी विनोद खन्ना और भाई मक्खी यानी अरबाज खान के साथ एक ही छत के नीचे अच्छे माहौल में रहते हैं। चुलबुल की वाइफ रज्जो यानी सोनाक्षी सिन्हा शादी के बाद अब पति, ससुर और देवर की सेवा में बिजी रहती है। छेदी लाल को अंजाम तक पहुंचाने वाले चुलबुल ने अब कानपुर में आतंक की पहचान बन चुके बच्चा सिंह यानी प्रकाश राज और उनके दोनों भाइयों के आतंक को खत्म करने की कसम खाई है, मुहिम संभाली है। चुलबुल के काम करने का अंदाज वही पुराना और इमेज रॉबिन हुड वाली है। शहर के एक स्कूल से किडनैपर्स बच्चे को अपने दमखम से छुड़ाने के एवज में चुलबुल को 10 लाख रुपए के नोटों से भरे उस बैग को लेने में कोई बुराई नहीं नजर आती जो बच्चे के पिता को फिरौती के तौर पर किडनैपर्स को देने थे। चुलबुल अभी भी अपनी उस ऊपर की कमाई में से पुलिस फंड में हिस्सा देना नहीं भूला। इंटरवल तक चुलबुल का ज़्यादा वक्त पिता, भाई और वाइफ से हंसी मजाक के माहौल में गुजरता है। इंटरवल के बाद चुलबुल का बच्चा सिंह से सीधा टकराव होता है और यहीं से सुस्त रफ्तार से आगे बढ़ती कहानी को फिल्म रफ्तार पकड़ती है। अगर एक्टिंग की बात करें तो चुलबुल पांडे का किरदार फिल्म के दूसरे किरदारों पर इस कदर भारी पड़ा कि दूसरे किरदार बौने बनकर रह गए। फिल्म के मुख्य विलन बच्चा सिंह के किरदार में प्रकाश राज जैसे मजे हुए एक्टर्स के लिए चंद डायलॉग और पीटने की सीन्स रखे गए हैं। सोनाक्षी बस शॉपिंग बनकर रह गई। हाँ, चुलबुल पर टिकी इस फिल्म में विनोद खन्ना और दीपक डोबरियाल दो ऐसे किरदार हैं जिन्होंने अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है।